G L C Bharat में Mercedes Benz की सबसे ज़्यादा बिकने वाली एस यू वी है, लेकिन इसकी अगली जनरेशन को आने में अभी कुछ वक्त है, जिसकी वजह से जी एल ए और जी एल ई के बीच की जगह खाली हो गई है और इसीलिए ये एस यू वी अहम बन जाती है। नाम है जी एल बी और ये आपके लिए इतनी नई भी नहीं है क्योंकि सिद्धार्थ पहले इसका रिव्यू कर चुके हैं, लेकिन अब हमें कार को भारत में चलाने का मौका मिला है। Mercedes Benz ने साल दो हज़ार बाईस का धमाकेदार अंत किया है, एक नहीं बल्कि दो कारों के साथ।
और ये दो गाड़ियां हैं जी एल बी और ई क्यू बी। अगर आप एकदम गौर से देखें तो आपको जी एल बी के जो डायमेंशंस है, जैसे वो दिखती है गाड़ी, आपको लगेगा कि ये छोटी बेबी जी एल एस है। और इसे इंटरनली यानी मर्सिडीज़ में भी यही बुलाते हैं कि ये बेबी जी एल एस है। और इसके रीजंस ये है कि इसके जो हेडलैम्प्स है, टेल लैम्प्स है, जो ये आपको हॉन्च दिखता है, थोड़ा मस्कुलर एलिमेंट जो आता है फ्रंट व्हील पे और रियर व्हील पे, ये सब ये सब जी एल एस की याद दिलाते हैं। और एक बात है जो जी एल एस से कंपेयर करें तो इसमें है, और ये है कि ये सेवन सीटर मॉडल है। जी हाँ, ये पहली अफोर्डेबल सेवन सीटर मॉडल है Mercedes Benz इंडिया से, और uh, ये फिट बैठेगी जी एल ए और जी एल सी के बीच में। तो अगर आप देख सकते हैं तो ये जो प्रपोर्शंस है ये काफ़ी अच्छे हैं और ये दिखती भी बहुत अच्छी है। अब आते हैं ई क्यू बी के पास, क्योंकि ये इलेक्ट्रिक वर्जन है इस गाड़ी का और ये दोनों एक साथ ही लॉन्च होने वाले हैं। ये अगर आप फ्रंट पार्ट देखेंगे तो ये वेरी एकदम एकदम टिपिकल ई क्यू मॉडल्स जो है, E Q C, E Q S, उनके तरह ही बिल्कुल दिखती है। और ये ब्लू एलिमेंट जो है ये सिर्फ जी एल बी को दिया गया है क्योंकि एक अलग तरीके से इसको नापा गया था। इसका बॉनेट थोड़ा लंबा है और इसकी वजह से ये थोड़ी और मस्कुलर लगती है। अगर आप पीछे की तरफ जाए तो टेल लाइट में भी एक अलग अलग बैंड दिया गया है जो सिर्फ ई क्यू मॉडल्स में आता है। यहाँ पे भी फ्रंट एल ई डी भी ये जो स्ट्रिप है ये सिर्फ आपको ई क्यू बी में ही मिलेगी। तो काफ़ी आकर्षक लगती है दोनों गाड़ियाँ।
G L B M F A two platform पर बनी है और ई क्यू बी को आईवा टू पर तैयार किया गया है और इनके आकार में मामूली फर्क ही है। दिलचस्प बात यह है कि इनकी साइज लगभग जी एल सी के बराबर ही है और ये बात इनके भारत आने की वजह को बताती है।
E Q B और G L B दोनों को भारत में कंपनी के मेक्सिको प्लांट से आयात किया गया है, लेकिन Mercedes Benz इंडिया इनको जल्द ही देश में ही बना सकती है। आकार से परे दोनों कारों के कैबिन भी तकरीबन एक जैसे हैं, लेकिन ध्यान से देखने पर आपको कुछ फर्क जरूर दिखेंगे।
मर्सिडीज़ ने G L B में बहुत अच्छी तरीके से स्पेस दी है। आगे आगे की सीट काफ़ी आरामदायक है और यहाँ पे बैठ के सब कुछ आपके हाथ के आजू बाजू में ही है। यहाँ पे जो पूरा मेन्यू दिया है ये सब बटन्स ही है, टॉगल स्विचेस है और ये टरबाइन जो है एसी वेंट का, और ये स्टीयरिंग व्हील है जो काफ़ी बिजी स्टीयरिंग व्हील है क्योंकि इस पे बहुत सारे बटन्स है। यहाँ पे दो टेन पॉइंट टू फाइव इंच के स्क्रीन है, एक है जो टच स्क्रीन है और दूसरा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है जो टच स्क्रीन नहीं है। मगर यहाँ पे पैनोरामिक सनरूफ भी आता है और डैशबोर्ड काफ़ी क्लीन है तो बिजी नहीं लगता, काफ़ी नीट किया गया है और सब बटन्स आपके आजू बाजू में बहुत अर्गोनॉमिक्स के हिसाब से अगर आप बात करें तो बहुत अच्छी तरीके से दिए गए। इस गाड़ी के सेकेंड रो में आपको अच्छे अच्छा एक नी रूम मिलता है, हेड रूम भी अच्छी है और एक ह्यूज ग्लास एरिया है, इसकी वजह से पूरा कैबिन रूम ही लगता है। आ, अगर आप फीचर्स की बात करें तो यहाँ पे आपको दो रियर एसी वेंट्स मिलते हैं और सी टाइप चार्जर मिलता है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि ये सीट्स बहुत फ्लेक्सिबल है। फ्लेक्सिबल कैसे? इन्हें स्प्लिट किया गया है फोर्टी ट्वेंटी फोर्टी में ताकि आप कोई भी सीट नीचे करके और जगह बनाएं लगेज के लिए या फिर लोगों के लिए। दूसरी बात यह है कि ये सीट आगे और पीछे भी होती है। ये देखिए, ये आगे हो गई और ये पीछे। और अगर आपको ये बैक थोड़ी सी रिक्लाइन करना है तो आप रिक्लाइन भी कर सकते हैं। इसका एक सीधा उपाय ऐसा है, जी हाँ, ये रिक्लाइन होती है तो एडेड कंफर्ट मिलता है। तो ओवरऑल अगर आप देखें तो कैबिन रूमी और स्पेशियस है और फीचर्स भी काफ़ी अच्छे हैं।
तीसरी रो में जाना मेरे लिए थोड़ा मुश्किल रहा। यहाँ जगह की कमी है और Mercedes Benz खुद भी कह रही है कि ये बच्चों के लिए बेहतर है। तो क्या आपने एक खास बात पर ध्यान दिया? मैंने आपको दोनों कारों के इंटीरियर्स के बारे में बताया, अब आप इन दोनों में फर्क बता पाएंगे।
अगर पांच लोग सफर कर रहे हैं तो यहाँ जगह की कमी नहीं है। हाँ, मैंने सात नहीं पांच कहा।
यहाँ आपको डेढ़ सौ लीटर का बूट स्पेस मिल जाएगा। तीसरी रो गिराकर ये सात सौ लीटर हो जाता है और दूसरी रो भी गिरा दे तो एक हज़ार छह सौ अस्सी लीटर।
अब वक्त है आपको बताने का कि कैसी है चलने में ये दोनों कारें।
जी एल बी जो है वो दो इंजन ऑप्शंस में आती है, एक डीजल और एक पेट्रोल, और हमारे पास आज डीजल है। ये दो लीटर वाली मोटर है जो एक सौ अट्ठासी बी एच पी पावर बनाती है और चार सौ न्यूटन मीटर ऑफ टॉर्क है। ये जो टॉर्क है वो सोलह सौ आर पी एम से अवेलेबल होता है, लेकिन सोलह सौ से तीन हज़ार आर पी एम तक ही ये टॉर्क जो बैंड है उसका, जिसमें पावर अवेलेबल रहता है, ये इस बैंड में होता है। तो अगर आप इस बैंड में इस गाड़ी को रखेंगे तो पावर की बिल्कुल की आ, कमी नहीं महसूस करेंगे। लेकिन आ, एक बात ज़रूर है, एट स्पीड जो इसमें गियरबॉक्स दिया गया है वो ओवर टाइम काम करता है, ताकि आपके पास कंटिन्यूसली पावर रहे आपकी गाड़ी को भगाने के लिए। समझ सकते हो आप मैं जो बताना चाहता हूँ। इसीलिए गाड़ी चलाने में भी मज़ा आता है। लेकिन तीन हज़ार आर पी एम के बाद गाड़ी में थोड़ा लैग हो जाता है और सोलह सौ आर पी एम के पहले भी थोड़ा लैग महसूस होता है, क्योंकि डीजल में लैग्स जो होते हैं वो हमेशा से ही पता है हमें। आ, लेकिन वो एट स्पीड गियर बॉक्स काफ़ी अच्छा है। ज़ीरो टू हंड्रेड इसमें आप सात दशमलव छः सेकेंड्स में कर सकते हैं और इसे आपको पता चलता है कि ये प्रोपोर्शनेटली पावर्ड है, ये अंडर पावर्ड बिल्कुल नहीं है और इसमें ज़्यादा पावर दी नहीं गई है, ये प्रोपोर्शनेटली पावर्ड है, इसीलिए इसे चलाने में भी बहुत मज़ा आता है।
लेकिन आज मुझे ई वी वर्जन ज़्यादा पसंद आया।
इंस्टेंट टॉर्क, इंस्टेंट टॉर्क की वजह से ये बहुत मज़ेदार गाड़ी है। तीन सौ नब्बे न्यूटन मीटर का जो टॉर्क है वो ऐसे मिल जाता है एक पेडल के पुश से, जो बहुत मज़ेदार है और इसे चलाने में भी इसीलिए ही मज़ा आता है। और अगर आप कर्व्स लो आ, इसमें तो तो भी वो आराम से संभाल लेता है। लेकिन स्पोर्ट मोड में एक अलग प्रकार का मज़ा आता है, क्योंकि क्या है, सब कुछ फर्म अप हो जाता है, स्टीयरिंग फर्म अप हो जाता है, थोड़ा वेट आ जाता है स्टीयरिंग को, आ, ये जो जो आपके इनपुट्स है एक्सेलरेशन के, वो भी एकदम स्पोर्ट मोड की तरह रश्ड होते हैं और सस्टेन्ड रहते हैं। इसीलिए ये दो सौ पच्चीस बी एच पी जो है आ, वो पावर अवेलेबिलिटी जो है इसकी, ये एकदम ज़ीरो से अवेलेबल है और इसीलिए इसको चलाने में भी एक नया नया मज़ा आता है।
आपको एक चार्ज पर चार सौ तेईस किलोमीटर की रेंज मिल जाएगी, यानी E Q B बिना रुके लंबा सफ़र तय कर सकती है। इसमें फास्ट चार्जिंग विकल्प भी है और सौ kilowatt D C fast charger की मदद से ये दस परसेंट से अस्सी परसेंट तक बत्तीस मिनट में चार्ज हो जाती है। वहीं ग्यारह किलोवाट ए सी चार्जर से फुल चार्ज होने के लिए साढ़े छः घंटे लगेंगे। बैटरी पैक पर आठ साल की वारंटी दी जा रही है। दूसरी तरफ G L B में इंजन और ट्रांसमिशन पर आठ साल की वारंटी है, जो काबिले तारीफ है। दोनों ही कारों में आरामदेह सवारी मिलती है। एक सौ पचपन मिलीमीटर की ग्राउंड क्लियरेंस के साथ आपको खराब सड़कों पर भी परेशानी नहीं होगी। तीसरी रो में भी कम सस्पेंशन ट्रैवल के चलते आप आराम से बैठ पाएंगे। सुरक्षा की बात करें तो दोनों कारों में सात एयरबैग्स लगे हैं। आपको तीसरी रो में भी कर्टन एयरबैग्स मिल जाएंगे। दोनों को ही यूरो एनकैप से फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग मिली है और सुरक्षा फीचर्स की यहां कोई कमी नहीं है। अब इंतजार है इनकी कीमतें जानने का। मुझे लगता है कि दोनों के दाम एक जैसे हो सकते हैं, जिससे लग्जरी सेगमेंट में हलचल मचेगी। मेरे हिसाब से ये सत्तावन से पैंसठ लाख रुपए के बीच होंगी, जो आक्रामक होगा। G L B और E Q B दोनों ने हमें लुभाया है। शानदार कीमतें इनको और ज्यादा आकर्षक बना देंगी।